Hello guys welcome back to my new blog. तो आज मैं जा रहा हूँ भोजेश्वर मंदिर, जो कि भोजपुर के नाम से जाना जाता है। और ये भोपाल के पास में, भोपाल से ये 32 किलोमीटर पे पड़ता है। तो अभी मैं जाता हूँ और इसकी कुछ हिस्ट्री है, स्टोरी है, तो मैं आपको सुनाता हूँ आगे। तो ये वीडियो को पूरा देखना। और हम आ चुके हैं ये मंदिर के सामने। तो इस वीडियो को पूरा देखो और जानो कि एक दिन में ये मंदिर कैसे बनाया गया था। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल से 32 किलोमीटर दूर यह मंदिर स्थित है। भोजपुर से लगती हुई पहाड़ी पर एक विशाल अधूरा शिव मंदिर है। ये भोजपुर शिव मंदिर या भोजेश्वर मंदिर के नाम से प्रसिद्ध है। रायसेन ज़िले के गौरगंज तहसील के अब्दुल्लागंज विकास खंड में स्थित इस शिव मंदिर को ग्यारहवीं सदी में परमार वंश के राजा भोज प्रथम ने बनवाया था। कंक्रीट के जंगल को पीछे छोड़ प्रकृति की हरी भरी गोद में बेताब नदी के किनारे बना उच्च कोटि राजा भोज के वास्तुविदों के सहयोग से तैयार हुआ है। इस मंदिर की विशेषता इसका शिवलिंग है, जो कि विश्व का एक ही पत्थर से निर्माण, विश्व का एक ही पत्थर से निर्मित सबसे बड़ा शिवलिंग है। भोजेश्वर मंदिर का अधूरा निर्माण है। कहा जाता है कि इस मंदिर के अधूरे होने के पीछे एक बड़ा कारण है। किस्से कहानियाँ कहते हैं, मंदिर को किसी वजह से एक ही रात में बनाया जाना था, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। सुबह होते ही इस मंदिर का निर्माण कार्य रोक दिया गया। उस समय छत के बनाए जाने का कार्य चल रहा था, लेकिन सूर्योदय होने के साथ ही मंदिर का निर्माण कार्य रोक दिया गया। इस मंदिर का निर्माण भारत में इस्लाम के आगमन के पहले ही हुआ था। अतः इस मंदिर के गर्भगृह के ऊपर बनी अधूरी गुंबदाकार छत भारत में ही गुंबद निर्माण के प्रचलन को प्रमाणित करती है, भले ही उनके निर्माण की तकनीक भिन्न हो। कुछ विद्वान इस भारत में सबसे पहले गुंबदीय छत वाली इमारत भी मानते हैं। इस मंदिर का दरवाज़ा भी किसी हिंदू इमारत के दरवाजों में से सबसे बड़ा है। इस मंदिर की विशेषता इसके 40 फीट ऊंचाई वाले इसके चार स्तंभ भी हैं। गर्भगृह की अधूरी बनी छत इन्हीं चार स्तंभों पर टिकी है। इसके अतिरिक्त स्तंभ, शिखर, कलश और चट्टानों की सतह पर आशुलेख की तरह उत्कीर्ण नहीं किए हुए हैं। भोजेश्वर मंदिर के चबूतरे पर ही मंदिर के अन्य हिस्सों, मंडप, महामंडप तथा अंतराल बनाने की योजना थी। ऐसा मंदिर के निकट के पत्थर पर बने मंदिर योजना से संबंध नक्शों से पता चलता है। और भक्तों की आस्था है, इस केंद्र में भगवान शिव की पूजा अर्चना करना के ढंग भी बिल्कुल अनोखे हैं। शिवलिंग इतना बड़ा है कि उसका अभिषेक धरती पर खड़े होकर नहीं किया जा सकता। अंदर विशालकाय शिवलिंग के कारण इतनी जगह नहीं बचती कि किसी अन्य तरीके से शिवलिंग का अभिषेक किया जा सके। इसलिए हमेशा से इस शिवलिंग को अभिषेक और पूजन इसकी जलधारी पर चढ़कर ही किया जाता है। कुछ समय पहले तक आम श्रद्धारी तक जा सकते थे, लेकिन अब सिर्फ़ पुजारी ही दिन में दो बार जलधारी पर चढ़कर भगवान का अभिषेक और पूजन करते हैं। और गाइस, इस प्रसिद्ध स्थल में वर्ष में दो बार मेले का आयोजन भी किया जाता, जो कि मकर संक्रांति और महाशिवरात्रि के पर्व पर ये मेला लगता है। इस धार्मिक उत्सव में भाग लेने के लिए दूर दूर से लोग यहाँ पहुँचते हैं। महाशिवरात्रि पर यहाँ तीन दिवसीय भोजपुर महोत्सव का भी आयोजन किया जाने लगा है। भोजपुर शिव मंदिर के बिल्कुल सामने पश्चिम दिशा में एक गुफा है। ये पार्वती गुफा के नाम से जानी जाती है। इस गुफा में पुरातात्विक महत्व की अनेक मूर्तियाँ हैं। तो गाइस ये वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी कुछ वीडियो के साथ।